Hello, welcome to my channel jvdorbit. I hope आप लोग हेल्दी और स्वस्थ होंगे। कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि प्राइवेट पार्ट्स के हेयर रिमूव करने से नुकसान हो सकते हैं। हालाँकि हाइजीन के लिहाज से और कई तरह के इन्फेक्शन से बचने के लिए लोग pubic hair remove करते हैं। ये ह्यूमन बॉडी के सेंसिटिव पार्ट का मामला है, लिहाजा बेहद सावधानी की ज़रूरत है। Pubic hair remove करना ये पर्सनल चॉइस पर निर्भर करता है। इसका तरीका भी लोग अपनी सुविधा के हिसाब से चुनते हैं। कई लोग प्राइवेट पार्ट के हेयर को रिमूव करने के लिए shaving से लेकर वैक्सिंग तक का सहारा लेते हैं। इसमें खास करके फीमेल्स की संख्या अधिक है, मगर ऐसे कई और तरीके भी मौजूद हैं जिनकी सहायता से आप pubic hair remove कर सकती हैं। Pubic hair remove में कुछ जोखिम शामिल होते हैं और इसलिए आपको जो भी ऑप्शन
सेफ लगे उसे ही उपयोग करें।
यहाँ पर हम आपको ऐसे छः तरीके बताएंगे और उससे होने वाले जोखिमों के बारे में भी बताएंगे जिससे pubic hair निकाल सकते हैं। लेकिन वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से इसको सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। तो चलिए अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वो छः तरीके के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। वो छः कौन से सेफ तरीके हैं। Number one, trimming. Hair remove करने की ये सबसे सुरक्षित विधि में से एक है। जितना हो सके बालों को ट्रिम करने के लिए कैंची का उपयोग करें। किसी भी तरह के हादसे को रोकने के लिए trimming करते वक्त शीशे का प्रयोग, प्रयोग ज़रूर करें। यानी शीशे का उपयोग जो है ज़रूर करें। Number two, shaving. Pubic hair को रिमूव करने का shaving एक बहुत ही पॉपुलर तरीका है। वैसे तो shaving जल्दी जल्दी हो जाती है, मगर ये आपके संवेदनशील हिस्से पर खुजली, इन इनग्रोन हेयर और लाल निशान छोड़ जाती है। हेयर रिमूवल के लिए अपने प्राइवेट एरिया पर साबुन लगाएं और बालों के विकास की दिशा में रेजर चलाएं, उल्टे दिशा में नहीं चलाना है। नंबर थ्री है वैक्सिंग।
आपके प्राइवेट एरिया के बालों को हटाने के लिए लड़कियाँ बिकनी वैक्स भी करवाती हैं। इससे pubic hair जड़ से साफ होते हैं, जिस कारण नए बाल लगभग दो से तीन महीने बाद ही निकलना शुरू होते हैं। इसे केवल सैलून में एक्सपर्ट से ही करवाना अच्छा होता है। अब नंबर फोर पे epilator के ज़रिए वैक्सिंग, थ्रेडिंग और shaving के बाद लड़कियों को एपिलेटर्स यूज़ करना ज़्यादा आसान लगता है। हालांकि इसे संवेदनशील एरिया पर यूज़ करने पर दर्द हो सकता है। इसमें कई ट्वीज़र लगे होते हैं जो बालों को खींचने का काम करते हैं। इसमें जो है ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। Number five, hair removal cream, यानी बालों को हटाने वाली cream. हेयर रिमूवल क्रीम भी pubic hair हटाने का एक लोकप्रिय तरीका है। बाज़ार में विभिन्न प्रकार से हेयर रिमूवल क्रीम उपलब्ध है। इस क्रीम का उपयोग करने के लिए इसको पहले प्राइवेट एरिया के hair पर लगभग पाँच से दस मिनट के लिए वेट करना पड़ता है। लगाने के बाद पाँच से दस मिनट वेट करना है। इसे लगाने वक्त ध्यान रखें क्रीम आपकी योनि के अंदर ना जाए। इसका उपयोग करने के लिए पैच टेस्ट ज़रूर कराएं। Number six, laser hair removal. Laser hair removal बालों को हटाने का एक अस्थायी तरीका है। इसमें अनचाहे बालों को फॉलिकल्स को लेज़र लाइट के ज़रिए तोड़ दिया जाता है। इससे लंबे समय तक बाल नहीं आते। हालांकि ये सिंगल सेटिंग में नहीं किया जा सकता है और थोड़ा कॉस्टली भी है। तो दोस्तों ये थे छः तरीके अनचाहे बाल को हटाने के लिए, Unwanted hair को रिमूव करने के, के बारे में। आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो उसको लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। Thank you for watching. Bye bye.